राज में अब आम आदमी के साथ ही सरकारे कर्मिचारियों को भी अटल आईश्मान योजना का लाब दियाने की तैयारी की जा रही है अटल आईश्मान योजना के अंतरगत सभी कर्मिचारियों को आईश्मान योजना का लाब दिया जाएगा जिसमें सरकारी कर्मिचारियों और उनके परिजनों को भी इस योजना का लाब मिलेगा वहीं योजना के अतरगत निगम बोट की मन्जूरी के बाद निगमों के कर्मिचारियों को भी इस योजना में जोड़ा जाएगा जिसे उन्हें मुफ्त स्वास सेवाओं का लाब मिल सकेगा अटल आईश्मान योजना के सीओ अरुनेंद्र चहा ने बताया है कि योजना का लाब सभी कर्मिचारियों को मिल सके इसके लिए तयारें की जा रही है कर्मिचारियों के लिए राज सरकार द्वारा स्टेट गोर्मेंट हेल्थ स्कीम के नाम से एक योजना लॉंच की गई है जो जिसका संचालन स्टेट हेल्स अतरुटी द्वारा किया जाएगा और इसका जो बेसिक थीम है वो आईश्मान के उपर बेस है लेकिन इसमें कुछ अतरिक प्रावदान किये गए है जैसे आईश्मान में पांचलाग रुपे तक की प्रावदान है इसमें कोई ट्रीटमेंट की कोई लिमिट नहीं है इसमें हर तरह की बीमारी और साथ-साथ जो और्गन ट्रांस्प्लांट है वो भी सामिल है यह कंट्रिविटरी स्कीम है कर्मचारियों से कुछ कंट्रिविशन भी लिया जाएगा जो 20 रुपे से लेके 1000 रुपे परमन टक है और इसके साथ-साथ इसमें रूम्स के लिए अतरिक ब्यवस्ता है जो हमारी आईश्मान स्कीम है नहीं है